हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. हमारा जो चैप्टर कंटिन्यू चल रहा है वो है collection of data का। इस चैप्टर का हमारा ये वीडियो नंबर सेकंड है। पहले की वीडियो में हमने ये डिस्कस किया था कि पूरे चैप्टर के अंदर हमको कौन-कौन से टॉपिक्स कौन से सीरीज में स्टडी करने होंगे। तो आइए अब हम इस चैप्टर को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले जो टॉपिक हम डिस्कस करेंगे वो होगा sources of data का। ये हमको इसी वीडियो में ही डिस्कस करने हैं। फिर हम डिस्कस करेंगे Primary Data क्या है, secondary data क्या है, फिर Primary Data और secondary data दोनों में क्या डिफरेंस होता है। तो अब हम सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं sources of data, मतलब data को कलेक्ट करने के दो सोर्स होते हैं। पहला सोर्स है primary source, सेकंड है secondary source. तो ये दोनों टॉपिक्स मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूं। तो सबसे पहला, मान लीजिए आप कुछ लोगों के लाइफ की क्वालिटी के बारे में जानना चाहते हो, कुछ लोगों की लाइफ की क्वालिटी के बारे में जानना चाहते हो, तो हमको कुछ ना कुछ data ऐसा चाहिए होगा जिससे हमको पता चल जाए कि वो लोगों की क्वालिटी लाइफ की क्या है, वो लोग कितना खर्च कर सकते हैं, उनकी इनकम कैसी है, कितना कमाते हैं, कितना खर्च करते हैं। तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं मुझे एक सर्वे करना होगा, लोगों से जाकर बात करनी होगी। तो अगर मैं ये सारा data कलेक्ट करने के लिए खुद सर्वे करने के लिए जाता हूं और पूरा data मैं खुद जाकर कलेक्ट करता हूं, या फिर मैं इन्वेस्टिगेटर्स की या फील्ड वर्कर्स की हेल्प लेता हूं, मतलब इन लोगों को भी मैंने ही अपॉइंट किया हुआ है। मैं आपको फिर से रिपीट कर रहा हूं, मुझे जो सर्वे करना है वो सर्वे करने के लिए या तो मैं खुद data कलेक्ट करने के लिए जा रहा हूं या मैंने इन्वेस्टिगेटर्स या फील्ड वर्कर्स को अपॉइंट किया हुआ है। अब ये लोग क्या करेंगे, सभी लोगों से डायरेक्ट जाकर मिलने वाले हैं, उनसे बातचीत करेंगे, उनसे क्वेश्चंस पूछेंगे और जो भी आंसर्स आएंगे वो नोट करते जाएंगे। तो डेफिनेटली इनके पास जो data कलेक्ट होने वाला है, अगर सर्वे मैंने किया है तो मेरे पास data कलेक्ट होगा, मतलब जो भी data हमारे पास आएगा हम उसको कह सकते हैं कि वो primary source of data है। तो इसको हम सोर्स ऑफ ओरिजिन से data कलेक्ट करना भी बोल सकते हैं, क्योंकि मेरे को जो data चाहिए था वो हम लोगों ने, मैंने या मेरे लोगों ने किससे कलेक्ट किया, लोगों से पर्सनली कॉन्टेक्ट करके कलेक्ट किया है। और इसी data को हम फर्स्ट हैंड क्वालिटेटिव इंफॉर्मेशन भी कह सकते हैं। फर्स्ट हैंड क्यों बोलते हैं? फॉर एग्जांपल, मान लीजिए हम कोई गाड़ी खरीद के लाते हैं, पहली बार हमने वो नई गाड़ी खरीदी, पहली बार हमने वो नई गाड़ी खरीदी, डेफिनेटली उस गाड़ी को हम क्या बोलते हैं कि वो फर्स्ट हैंड है या नई गाड़ी है। वही गाड़ी अगर हम किसी और से खरीदते हैं, पुरानी खरीदते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, सेकंड हैंड। मतलब अगर गाड़ी मेरी खरीदी हुई है तो वो फर्स्ट हैंड है, अगर गाड़ी और किसी की खरीदी हुई है तो हम उसको बोलते हैं सेकंड हैंड। तो इसके अंदर क्या हुआ, data हम लोगों ने खुद जाकर कलेक्ट किया है, लोगों से हमने पर्सनली जाकर बात की है। तो डेफिनेटली इसलिए हम इस data कलेक्ट करने के सोर्स को बोलते हैं प्राइमरी सोर्स, क्योंकि मुझे जो इंफॉर्मेशन चाहिए थी, जिन लोगों से चाहिए थी, मैंने उन लोगों से जाकर ही बात की है और किसी से data कलेक्ट नहीं किया। जिनसे इंफॉर्मेशन चाहिए थी उन्हीं से जाकर बात की, उन्हीं से ही मैंने इंफॉर्मेशन निकलवाई है। तो इसलिए हम इसको बोलते हैं सोर्स ऑफ ओरिजिन या प्राइमरी सोर्स ऑफ data या फर्स्ट हैंड क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन। अब हम बात करते हैं कि हमारा सेकेंडरी सोर्स क्या है। सेकेंडरी सोर्स के अंदर आप इतना सा समझ लीजिए कि मुझे जिन लोगों से इंफॉर्मेशन चाहिए थी मैं उन लोगों से डिटेल लेने के लिए नहीं जा रहा। मैं ये इंफॉर्मेशन किसकी हेल्प से लूंगा, मैं ये इंफॉर्मेशन लूंगा एजेंसी की हेल्प से या किसी इंस्टीट्यूट की हेल्प से, क्योंकि इन लोगों के पास इन लोगों के बारे में data पहले से ही कलेक्ट रहेगा। तो मैं इस एजेंसी या इंस्टीट्यूशन के पास जाऊंगा और इनके पास जो पहले से data कलेक्ट है इसी को लेकर आ जाऊंगा और मैं अपना काम करना स्टार्ट कर सकता हूं, क्योंकि मुझे जानना था कि उन लोगों की लाइफ की क्वालिटी क्या है। तो मतलब कुछ data ऐसे भी होता है जो पहले से कहीं ना कहीं कलेक्ट करके रखा हुआ होता है, तो वहां पर अगर मैं खुद के एफर्ट नहीं करना चाहता तो मैं उन लोगों के द्वारा कलेक्ट किया हुआ data को भी उठाकर ला सकता हूं। इसके लिए मुझे क्या करना होगा, जिस एजेंसी से या इंस्टीट्यूशन से या गवर्नमेंट से मुझे data चाहिए तो मुझे उनसे रिक्वेस्ट करनी होगी। रिक्वेस्ट करने के बाद वो मुझे data प्रोवाइड करवा सकते हैं। तो आपको मैं फिर से बता रहा हूं, सेकेंडरी सोर्स के अंदर data ऑलरेडी कलेक्ट रखा हुआ होता है, हम लोगों से जाकर बात नहीं करने वाले। तो इसमें क्या होगा, मतलब data ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है, हम सिंपल data को कलेक्ट कर लेते हैं। तो सेकेंडरी सोर्स से अगर आप data कलेक्ट करते हो तो हमें सर्वे करने की जरूरत नहीं होती, लोगों से पर्सनली कांटेक्ट करने की जरूरत नहीं होती। इसलिए सेकेंडरी सोर्स से जो data हम कलेक्ट करते हैं इसको हम फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन नहीं कह सकते, फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन नहीं कह सकते। दूसरी भाषा में अगर मैं कहूं तो सेकेंडरी सोर्स से जो data आप कलेक्ट करते हैं उसको हम बोलते हैं सेकंड हैंड इंफॉर्मेशन, और यही बात मैं आपको पहले भी बता रहा था। तो दोनों में बस एक ही डिफरेंस है, प्राइमरी सोर्स और सेकेंडरी सोर्स में बस एक ही डिफरेंस है। मतलब मुझे अगर लोगों की डिटेल निकलवानी है, अगर मैं उनसे पर्सनली मिलता हूं, पर्सनली बात करता हूं, उन्हीं से ही वो इंफॉर्मेशन निकलवाता हूं, तो मतलब मैंने प्राइमरी सोर्स का इस्तेमाल किया है।
अगर मैं लोगों की इंफॉर्मेशन निकालना चाहता हूं, लोगों से जाकर बात नहीं करता, बल्कि मैं और किसी एजेंसी के पास जाता हूं जहां पर लोगों के बारे में data ऑलरेडी इन लोगों ने कलेक्ट किया हुआ है, तो मैं उसको कह सकता हूं कि ये सेकेंडरी सोर्स है। एक एग्जांपल मैं और लेना चाहता हूं। मान लीजिए हम एक कॉलेज के बच्चों के ऊपर सर्वे करना चाहते हैं, मुझे कॉलेज के बच्चों के बारे में डिटेल चाहिए, क्या नेम है, कहाँ से आते हैं, कौन से विलेज से आते हैं, कौन सी क्लासेस में पढ़ते हैं। तो अगर मैं उन बच्चों से पर्सनली जाकर बात करता हूं, बच्चों से पर्सनली data कलेक्ट करता हूं, तो मैं उसको कहूंगा कि मैंने प्राइमरी सोर्स का इस्तेमाल किया है। पर वही data अगर मैं ऑफिस से, कॉलेज के ऑफिस से या क्लेरिकल ऑफिस से जाकर अगर निकलवा लेता हूं, तो मैं कहूंगा कि मैंने सेकेंडरी सोर्स का इस्तेमाल किया है। अब हम डिस्कस कर लेते हैं Primary Data क्या है, secondary data क्या है। जब हम प्राइमरी सोर्स की हेल्प से data कलेक्ट करते हैं, दैट इज primary data. जब हम सेकेंडरी सोर्स की हेल्प से data कलेक्ट करते हैं, दैट इज secondary data. तो Primary Data रियलिटी में है क्या? इसमें data कलेक्ट करने का काम या तो मैंने किया है या मैंने कुछ लोगों को अपॉइंट किया हुआ था, फॉर एग्जांपल इन्वेस्टिगेटर्स को या फील्ड वर्कर्स को। मैंने या मेरे लोगों ने जिन लोगों से इंफॉर्मेशन निकलवानी थी उन लोगों से हमने जाकर बात की है, मतलब data बिल्कुल ओरिजिनल होगा। मेरे को जिन लोगों की इंफॉर्मेशन चाहिए थी मैंने उन्हीं से ही वो इंफॉर्मेशन कलेक्ट की है, तो डेफिनेटली वो data जो हमने खुद निकलवाया है तो वो Primary Data कहा जाएगा। तो मतलब इसके अंदर क्या होता है कि जो इन्वेस्टिगेटर होता है वो खुद के पर्पस के लिए data कलेक्ट करता है, तो ये data फर्स्ट टाइम कलेक्ट किया जाता है। मतलब इस data को कलेक्ट करने के अंदर शुरुआत से लेकर आखिर तक हम काम करते हैं, हम पूरा data कलेक्ट करते हैं। इन्वेस्टिगेशन मान लो हमारी शुरू हुई तो इन्वेस्टिगेशन के पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक सारा काम हमने खुद किया, एक एक पर्सन से जाकर बात की, सभी से इंफॉर्मेशन हमने कलेक्ट की है। इसलिए इसमें लिखा हुआ है कि इसमें स्टार्टिंग से लेकर आखिर तक हम सारा data खुद कलेक्ट करते हैं, इसलिए हम इसको बोलते हैं सोर्स ऑफ ओरिजिन से कलेक्ट किया हुआ data, और इसको हम ओरिजिनल data भी कह सकते हैं, या इस data को हम फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन भी कह सकते हैं। क्या? फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन। एक एग्जांपल जो मैं लेना चाहूंगा, मान लीजिए आपको पता चला कि कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने टेंथ के अंदर फर्स्ट पोजीशन हासिल की है, टेंथ में फर्स्ट पोजीशन हासिल की है। आप क्या करना चाहते हो? आप ये पता करना चाहते हो कि उनका स्टेटस क्या है।
कौन सी फैमिली से बिलोंग करते हैं, उनके फैमिली के मेंबर्स क्या हैं, उनको कितनी पॉकेट मनी मिलती है, क्या उन्होंने ट्यूशन रखी हुई थी या नहीं रखी हुई थी, कौन से स्कूल से हैं, उनके घर के अंदर कितने लोग और हैं, उनके फैमिली में कितने लोग पढ़े लिखे हैं। तो ये सारी इंफॉर्मेशन अगर आप उन्हीं बच्चों से जाकर कलेक्ट करते हो तो मैं कहूँगा कि ये फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है, आपने ओरिजिन से data कलेक्ट किया है, क्योंकि आपने इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए किसी स्कूल या कॉलेज से data कलेक्ट नहीं किया, आपको जिन बच्चों से इंफॉर्मेशन चाहिए थी आप उन्हीं से जाकर कांटेक्ट करते हो, उन्हीं से ही इंफॉर्मेशन निकलवा कर आते हो। तो इसलिए हम इसको बोलते हैं primary data, मतलब data कलेक्ट करने के लिए शुरुआत से लेकर आखिर तक हम अपना एफर्ट करते हैं, टाइम लगाते हैं। तो ये हुआ हमारा primary data. अब बात करते हैं कि secondary data क्या है। सिंपल सी बात, सेकेंडरी सोर्स से जो data हमें प्रोवाइड होता है उसको हम बोलते हैं secondary data. सेकेंडरी सोर्स से जो data हमें मिलता है दैट इज secondary data, मतलब ऐसा data जो ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में है, data और किसी ने कलेक्ट किया था अपने पर्पस के लिए, अब वही data मुझे चाहिए तो मैं उस पर्सन से जाकर रिक्वेस्ट करूँगा कि भाई तुमने जो data कलेक्ट किया हुआ था उसके ऊपर मुझे भी कोई इन्वेस्टिगेशन करनी है, तो मुझे आप अपना data प्रोवाइड करवाइए। मतलब secondary data एक ऐसा data है जो ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में है, किसी और ने कलेक्ट किया था किसी और पर्पस के लिए, अब वही data मैं इन लोगों से रिक्वेस्ट करके कलेक्ट करता हूं खुद के पर्पस को कंप्लीट करने के लिए। मतलब ये secondary data हमने खुद कलेक्ट नहीं किया, कलेक्ट और किसी ने किया हुआ था, बस मैं तो वहां से उठाकर ले आया। तो secondary data को हम सेकंड हैंड data भी कह सकते हैं। ये ऐसा data होता है जो आपको कहीं पर पब्लिश्ड फॉर्म में भी मिल जाए और कहीं पर हो सकता है कि अभी तक पब्लिश भी ना हुआ हो, कहीं पर पब्लिश्ड भी हो चुका हो और हो सकता है कि पब्लिश्ड ना भी हुआ हो। तो दोनों में अगर देखा जाए तो secondary data सिंपल सी बात एक ऐसा data है जो पहले से इकट्ठा किया हुआ है और किसी ने, पर हमने अपने पर्पस को कंप्लीट करने के लिए उससे रिक्वेस्ट की है और data हमने यूज करने के लिए उससे ले लिया। मतलब इसमें हमारा कोई पर्सनल एफर्ट नहीं रहता। पर्सनल एफर्ट सिर्फ इतना सा है कि हमने उससे जाकर data कलेक्ट किया। इसमें क्या है, शुरू से लेकर आखिर तक हमने एफर्ट किया है। मान लीजिए मैं आपको जो भी बच्चों का एग्जांपल दे रहा था, इसमें आपने क्या किया था, बच्चों से इंफॉर्मेशन खुद निकलवाई है। वही बात अगर मैं यहाँ पे करूँ, अगर आप वही बच्चों की इंफॉर्मेशन उन्हीं के स्कूल से निकलवा लेते हो तो मैं कहूँगा कि आपने secondary data का इस्तेमाल किया है, सेकेंडरी सोर्स का इस्तेमाल किया है। स्कूल एक सेकेंडरी सोर्स है आपके लिए, क्योंकि आपने स्कूल के पास जाना है, उन्हीं से data कलेक्ट करके लाना है। आपने सिर्फ इतनी मेहनत की कि उनके पास गए और data कलेक्ट करके ले आए। तो दोनों में एक सिंपल सा डिफरेंस हमें नजर में आ रहा है। हम जिनसे इंफॉर्मेशन निकलवाते हैं उन्हीं से जाकर बात करते हैं, वही हमको data प्रोवाइड करते हैं, दैट इज primary data. अगर वही data मैं और किसी से इकट्ठा किया करवाया खुद के यूज करने के लिए ले लेता हूं, तो मैं कहूंगा कि आपने सेकेंडरी सोर्स का इस्तेमाल किया है और सेकेंडरी सोर्स से आपने कौन सा data निकाल लिया है, secondary data निकाल लिया है। तो सिंपल सा डिफरेंस है इस दोनों टॉपिक्स के अंदर। अब हम डिस्कस कर लेते हैं primary data और secondary data दोनों में क्या डिफरेंस है। Difference number one, primary data हमारे लिए ओरिजिनल होता है, सोर्स ऑफ ओरिजिन से हम इसे कलेक्ट करते हैं, इसको हम फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन भी कह सकते हैं। Secondary data मतलब ऑलरेडी इन एग्जिस्टेंस, मतलब ये data ऑलरेडी और किसी ने कलेक्ट किया है, वो data उनके लिए तो ओरिजिनल है, अब हमारे लिए ये ओरिजिनल नहीं है। ये data जिसने कलेक्ट किया था उसके लिए तो ये फर्स्ट हैंड data है, हमारे लिए क्या है, ये सेकंड हैंड data है। Example लेना चाहता हूं मैं एक कॉलेज का। अगर आपको कॉलेज के बच्चों से रिलेटेड इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी है, पहला तरीका कॉलेज के बच्चों के पास जाओ, एक एक से मिलना होगा, बात करनी होगी, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करनी होगी। तो अगर आप ये इंफॉर्मेशन खुद जाकर कलेक्ट करते हो तो मैं कहूंगा कि ये ओरिजिनल data है, सोर्स ऑफ ओरिजिन से कलेक्ट किया है, क्योंकि data हमने खुद कलेक्ट किया है, एफर्ट हमने लगाया, तो इसको मैं कहूंगा फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन। दूसरा तरीका यही इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने का, मैं कॉलेज के ऑफिस में जाता हूं, ऑफिस से बच्चों के बारे में इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके लेकर आता हूं, तो यही data जो और किसी ने कलेक्ट किया हुआ है, कॉलेज ने कलेक्ट किया हुआ है, पर मैं अपने पर्पस को कंप्लीट करने के लिए data लेकर आता हूं, तो मैं कहूंगा कि मैं secondary data का इस्तेमाल कर रहा हूं, क्योंकि जो data मैं कॉलेज से लेकर आ रहा हूं वो data उन लोगों ने पहले से ही कलेक्ट किया हुआ था, उनके लिए तो ओरिजिनल है, पर मैं कहूंगा कि मेरे लिए ये ओरिजिनल नहीं है, मेरे लिए ये सेकंड हैंड इंफॉर्मेशन हुई, क्योंकि जब ये इंफॉर्मेशन कॉलेज ने कलेक्ट की होगी तो कॉलेज के लिए ये फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है, मेरे लिए यही इंफॉर्मेशन सेकंड हैंड इंफॉर्मेशन कही जाएगी। Difference number two, Primary data हम एक स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव के लिए कलेक्ट करते हैं, इसलिए हमें एडजस्टमेंट करने की जरूरत नहीं होती। जैसा मैं आपको बता रहा था, मैंने बच्चों से वही इंफॉर्मेशन ली होगी जो मुझे चाहिए होगी, तो मेरा स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव है, तो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव के लिए मैंने अगर इंफॉर्मेशन कलेक्ट की भी है तो मुझे कहां जरूरत है एडजस्टमेंट करने की, मुझे उसमें फेरबदल नहीं करना होगा, क्योंकि इंफॉर्मेशन जैसे मुझे चाहिए थी वैसे ही मैं कलेक्ट करके लेकर आया हूं। यहां पे क्या होगा सोचकर देखो, data कॉलेज वालों ने कलेक्ट किया हुआ है खुद के पर्पस के लिए, अब वही data मैं लेकर आ रहा हूं मेरे पर्पस के लिए। मेरा पर्पस अलग है, उनका पर्पस अलग था, तो उनके पर्पस वाला data मैं खुद के पर्पस के लिए यूज कर रहा हूं। सोचकर देखो, आपको एडजस्टमेंट करनी होगी, क्योंकि जब उन्होंने data कलेक्ट किया था उनका खुद का कोई एक पर्पस रहा होगा। अब मैं खुद के काम के लिए वो data कॉलेज से निकलवा के ला रहा हूं, तो डेफिनेटली मुझे कहीं ना कहीं उस data के अंदर एडजस्टमेंट करनी होगी। एडजस्टमेंट करते हुए मुझे देखना होगा कि मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, तो मेरे ऑब्जेक्टिव को देखकर मुझे हो सकता है कि उस data में से कुछ डिलीट भी करना पड़े, कुछ एडिट भी करना पड़े, कुछ और data भी रेक्टिफाई या मॉडिफाई भी करना पड़े। तो डेफिनेटली Primary Data के अंदर हमको एडजस्टमेंट करनी नहीं होती, जबकि यहां पर एडजस्टमेंट हमें करनी होगी। अब हमारा नेक्स्ट डिफरेंस, Primary Data जब हम कलेक्ट करते हैं तो हमारा टाइम ज्यादा लगेगा, मनी, एफर्ट्स ये सब ज्यादा लगने वाले हैं। Secondary data जब हम कलेक्ट करते हैं तो ये हमारे लिए लेस एक्सपेंसिव होता है, क्योंकि data कलेक्ट करने के लिए मुझे टाइम ज्यादा नहीं देना होगा, पैसा भी ज्यादा खर्च नहीं करना होगा, एफर्ट्स भी मेरे मिनिमम से मिनिमम लगते हैं, क्योंकि मैं बस जाऊंगा और data कलेक्ट करके लेकर आऊंगा। Secondary data कलेक्ट करने के लिए आप पब्लिश्ड और अनपब्लिश्ड सोर्सेज का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये था हमारा टॉपिक कि Primary Data और secondary data दोनों में क्या डिफरेंस है। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे how basic data is collected. हम फिर डिस्कस करेंगे direct personal investigation, indirect oral investigation, information from local sources और information through questionnaires and schedules. इस टॉपिक को लेकर लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।